शारदा जी, तुम्हारी बेटियाँ तो कॉलेज गई हुई थी ना? फिर ये रसोई से खिटपिट की आवाज़ क्यों आ रही है? अरे हाँ वो बस।
अभी शारदा बस अपनी पड़ोसन से बातें कर ही रही थी कि तभी रसोई से कांची निकल कर आई।
माँ, आंटी, ये लीजिए चाय।
कांची को देखकर शारदा की पड़ोसन चौंक गई और बोली,
शारदा जी, ये आपकी बेटी है? अरे ये तो दूध सी गोरी चिट्टी थी, इसको किसकी नज़र लग गई? ये तो काले कोयले से भी ज़्यादा काली हो गई है। अरे नहीं तुम गलत समझ रही हो बहना, ये मेरी सगी बेटी नहीं है, ये तो मेरी जेठानी की बेटियाँ हैं, सांची और कांची। तुम्हारी जेठानी की? लेकिन वो तो सालों पहले ही गुजर चुकी थी ना तो उनकी बेटियाँ तब से कहाँ थीं? हाँ हाँ बता रही हूँ, आप जरा सब्र तो रखो, मेरी जेठानी तो सालों पहले चली गई, लेकिन बेटियाँ उनकी छोटी थी तो उसने इनकी ज़िम्मेदारी अपनी माँ को दे दी। लेकिन बदकिस्मती से इनकी नानी भी इन्हें पिछले दिनों छोड़कर चली गई। अब इनका इस दुनिया में हमारे सिवा कोई नहीं था, इसलिए मोहन जी ने घर ले आए। ये तो साल भर से यही है, आपने इन्हें आज ही देखा है क्या? हाँ जी, मैंने तो आज ही देखा है और मैं चौंक गई। ससुरी दोनों की काली कलोटी है, इनकी माँ तो खूब गोरी चिट्टी थी ना ना जाने ये किस पर चली गई।
शारदा ऐसे बोलकर कांची के सामने ही उनका मज़ाक बनाने लगी। सांची और कांची दोनों बहनें थीं, जो इस दुनिया में अकेली पड़ जाने की वजह से अपनी चाची जी के साथ गुजारा कर रही थी। सांची और कांची दोनों का ही रंग काला था, जिसकी वजह से शारदा उन्हें एक नज़र पसंद नहीं करती थी और जो कोई भी घर में आता या जब भी उसे मौका मिलता वो उन्हें तंग करती थी। अपनी माँ को ही देखकर शारदा के बच्चे भी उन दोनों से ऐसा ही बर्ताव करते थे, लेकिन बेचारी सांची और कांची बस अपनी बेबसी की वजह से चुप रह जाती थी। शारदा दोनों बहनों से खूब काम लेती थी और उन्हें उस सब का कोई सिला भी नहीं देती। वो उन दोनों को सुबह पाँच बजे ही उठा देती थी और रात तक उनसे काम करवाती थी।
कांची, आज तो मेरी कमर बहुत ज़्यादा दर्द कर रही है, पता नहीं अचानक क्या हो गया। कल हमने सारा घर साफ़ किया था ना, और नींद भी पूरी नहीं हुई, जो सुबह सवेरे उठना पड़ गया, इसीलिए ऐसा हो रहा है। हाँ तो सही बोल रही है, लेकिन इस दर्द का क्या है, ये तो आता जाता रहता है। चल कांची, जल्दी से बालकनी और छत को साफ़ कर देते हैं, वरना माँ फिर से उठकर डांटेगी। दीदी, मेरी समझ नहीं आ रहा है कि मैं पहले क्या करूँ। अगर छत और बालकनी की सफ़ाई नहीं की तो माँ डांटेगी। और मुझे कल कुसुम ने कॉलेज के लिए पास्ता बनाने को बोला था। अगर समय से पास्ता नहीं बन पाया तो भी हमारी खैर नहीं है। हे भगवान, अब हम क्या करें? सुबह से आँखें खोलते ही कामों की लाइन लगी रहती है। कांची, एक काम कर, तू पास्ता धीमी आँच पर पकने को रख दे। इतने पास्ता नरम होगा, हम इन दोनों जगह को तब तक साफ़ कर देंगे।
सांची ने जैसे बोला, कांची ने वैसे ही किया। उसने धीमी आँच पर पास्ता पकने को रखा और फिर वो घर के कामों में लग गई। कुछ देर के बाद जब दोनों बहनों ने आकर रसोई में देखा तो पास्ता जल चुका था।
अरे नहीं दीदी, ये तो जल गया, अब मैं क्या करूँ? जल गया? तूने इसे धीमी आँच पर नहीं रखा था? मैंने रखा तो धीमी पर ही था, लेकिन पता नहीं कैसे।
सांची और कांची को लगा कि ये उनकी गलती से हुआ है, लेकिन वहीं रसोई में छिपी हुई दिया मन ही मन खुश हो रही थी।
बेचारी दोनों काली काली, अब इनको मासी डांट पड़ेगी, मज़ा आएगा। ये तो जानती भी नहीं कि इस पास्ते को मैंने जलाया है।
दिया ऐसे सोचती हुई अपने कमरे में चली गई। कुछ ही देर के बाद सभी उठ गए और कुसुम ने कांची से सवाल किया।
ये कर लो कांची, मैंने तुझे टिफ़िन के लिए पास्ता बनाने के लिए बोला था ना, बनाया कि नहीं? वो कुसुम क्या है ना वो? क्या वो? आहा, दीदी, माँ जल्दी से रसोई में आओ, देखो तो जरा इन काली कल्लो बहनों ने क्या किया है।
दिया ने सभी को रसोई में बुलाया। कढ़ाई में जला हुआ पास्ता रखा हुआ था। दिया ने सभी को वो दिखाया।
हाँ हाँ ये क्या किया है? कढ़ाई भर पास्ता बेकार कर डाला। काली कलोटियों, ये घर का राशन फ्री में मिलता है क्या कि जब दिल चाहे आग लगा दो? मैंने पास्ता बनाने को बोला था, ना कि तुम्हारी शक्लें नहीं। सारे पास्ते को अपनी ही तरह काला कर दिया। माँ इन दोनों को घर में क्यों रखा हुआ है? कोई काम ढंग से नहीं करती। ऊपर से इतनी काली है कि इन्हें देखकर तो खुशियों में भी ग्रहण सा लग जाता है। इन्हें घर से निकाल दो। अगर मेरे बस में होता तो कब का निकाल देती, लेकिन तुम्हारे बाप की वजह से चुप हूँ। और तुम दोनों कहाँ दिमाग था काम के वक्त? चाची माफ़ कर दो ना।
कांची ने रो रो कर माफ़ी मांगने लगी। घर में हो रहे इस हंगामे को सुनकर शारदा का बेटा भी ऊपर से आ गया और सब कुछ देखने लगा। जयेश शारदा का इकलौता बेटा था, लेकिन उसे भी अपनी ताई की बेटियों से कोई लगाव नहीं था। वो भी उन पर भड़क कर बोला, माँ, मैं कितनी मेहनत से कमाई करके घर में राशन लाता हूँ और आए दिन ये उस राशन को फूंक देती हैं। आपने इन्हें घर में क्यों रखा हुआ है? काम की न धाम की दुश्मन अनाज की। जयेश की बात सुनकर भी दोनों बहनों को बहुत ज़्यादा दुख हुआ। वो दोनों अपने कमरे में जाकर रोना चाहती थीं, लेकिन शारदा ने उन्हें इतनी मोहलत भी नहीं दी।
अगर एक भी आँसू निकला ना तो तुम्हें इस दहलीज से बाहर खड़ा कर दूँगी। काली कलोटियों, जल्दी से घर के काम निपटाओ। और तुम चारों अपनी हरकतों पर ज़्यादा ध्यान मत दो। जयेश, तुझे तो ऑफ़िस जाना है ना? कुसुम, कुमुद और दिया, चलो बेटा, कॉलेज के लिए रेडी हो जाओ और आज रेस्टोरेंट से कुछ लेकर खा लेना।
शारदा के ऐसे बोलते ही उसके चारों बच्चे अपने कामों में लग गए और सांची और कांची ने अपने घर के काम संभाले। शारदा के घर का सारा काम दोनों बहनें ही करती थीं। वो सुबह सवेरे पाँच बजे ही बिस्तर छोड़ देती थीं और घर के कामों को निपटाने में लग जाती। लेकिन अगर कोई उनसे कोई गलती हो जाती तो शारदा उन्हें हरगिज माफ़ नहीं करती थी। ऐसे ही सिलसिला जारी था और अब जयेश की शादी हो चुकी थी। उसने अपने ऑफ़िस की ही एक लड़की से लव मैरिज की थी और मेघा नाम की एक लड़की शारदा की बहू बनकर घर आ गई थी। सांची और कांची दोनों की ही ज़िंदगी में अब भी सुकून नाम को नहीं था। बरसातों का मौसम लग चुका था और ऐसे में अब उनका काम और भी ज़्यादा बढ़ गया था।
वाह, क्या मौसम है ये। सांची, सुनना, जल्दी से आलू और मिर्च के पकौड़े तल कर लिया। ऐसे मौसम में भी पकौड़े ना खाए तो क्या खाया?
शारदा की बात सुनकर सांची शांति से रसोई में आ गई और पकौड़े तलने लगी। कुछ ही देर में वो पकौड़े लेकर शारदा के पास आ गई।
लो माँ पकौड़े। हट, मुझे नहीं खाने हैं ये। कोई चीज़ देने की तमीज नहीं है।
शारदा के पास में वही उसकी बहू मेघा भी बैठी हुई थी। वो शारदा का ये बर्ताव देखकर चौंक गई और बोली,
अजी क्या हुआ? सांची से अभी आपने ही तो पकौड़े बनवाए थे। अरे अगर मैंने पकौड़े बोला था तो ये बस मुझे पकौड़े ही दे रही है। समझदारी तो इसमें होती नहीं कि ये मुझे चाय के साथ पकौड़े देती, लेकिन इनकी बुद्धि ही भ्रष्ट है, मुझे नहीं खाने। माँ, अगर आपको चाय भी चाहिए तो मैं अभी बनाकर ले आती हूँ।
सांची घबराई हुई सी रसोई में आ गई और चाय बनाने लगी। मेघा को यह सब देखकर बहुत ज़्यादा अजीब लगा। मेघा सांची और कांची के साथ हो रहे अत्याचारों को देख रही थी और उसे उनसे हमदर्दी थी। रात को वो उनके पास गई और अपने दिल की बात बताने लगी।
भाभी, आप हमारे पास क्यों आई हो? माँ ने देख लिया तो वो हमें डांटेंगी। क्यों डांटेंगी? मैं तो अपनी नंदों के पास आई हूँ, कोई कुछ नहीं कहेगा, तुम चिंता मत करो। सांची कांची, तुम दोनों बहुत अच्छी हो, बहुत मेहनती हो। बस मैं ये कहने आई थी कि कभी किसी बातों को दिल पर से मत लगाना, जो तुम हो वैसा कोई नहीं है।
मेघा ऐसे बोलकर चली गई। लगातार ऐसे ही सिलसिला जारी था। सांची और कांची दोनों सुबह सवेरे उठती, घर के काम करती और बदले में उन्हें काली होने की वजह से बस बुराई मिलती थी। दोनों बहनें इस सबको सालों से झेल रही थी। ऐसे ही एक दिन शारदा बारिश में भीगकर बीमार हो गई। उस दिन सांची और कांची ने ही अपनी चंडाल जैसी चाची माँ की दिल से सेवा की, जबकि शारदा की बेटियाँ उसके पास भी आकर नहीं बैठी। अब शारदा को अपनी गलती का एहसास हो रहा था। शाम के वक्त जब शारदा की तबीयत थोड़ी ठीक सी हुई, तब उसने सांची और कांची को अपने पास बुलाया।
तुम दोनों मेरी सेवा क्यों कर रही हो? मैं तो तुम्हारे साथ कभी अच्छी थी ही नहीं, फिर क्यों? क्योंकि आप हमारी चाची माँ हो। हम एक माँ को तो खो चुके हैं, अब आपको नहीं खोना चाहते।
सांची के जवाब ने शारदा का मुँह बंद करवा दिया। अब उसे एहसास हो रहा था कि सांची और कांची कितनी अच्छी लड़कियाँ थी और उसने उनसे किस तरह का सलूक किया। उस दिन शारदा ने उनसे माफ़ी मांग ली और फिर उसके बाद कभी उन दोनों को तंग नहीं किया। अब शारदा अपनी बेटियों की ही तरह सांची और कांची को भी रखती थी और अब सब कुछ ठीक हो चुका था।